पास आता हूं, इस चर्चा की शुरुआत आपसे करता हूं। 50 सेकंड में अपनी बात को रखिए। मेरा मूल सवाल आपसे यही है, जो tunisha sharma का मामला सामने आया है, क्या आपको लगता है कि उसके अंदर जिस तरह से बार-बार एक मंत्री भी कह रहे हैं, पुलिस सोर्सेज भी कह रहे हैं, love jihad का अगर एंगल है तो वाकई ये सोचने वाली बात है और या फिर ये कोई पैटर्न है?
एक और इनकार, एक और धोखा, एक और जिंदगी खत्म, और शायद अमीश जी एक घंटे में ये debate भी खत्म हो जाएगी। लेकिन हमें समझना पड़ेगा कि इसके पीछे का उद्देश्य क्या है। रिपोर्ट्स के मुताबिक तो यह भी होता है कि शायद आतंकी संगठन जो बाहर विदेशों में बैठे हैं वो हिंदुस्तान में युवा मुसलमान लड़कों को पकड़कर उनके माध्यम से एक रैकेट चला रहे हैं। बहुत बड़ा षड्यंत्र है अमीश जी, ये एक रैकेट चलाया जा रहा है, एक फिक्स रेट इन लड़कों को दिया जाता है, सारी सुख सुविधाएं इन लड़कों को दी जाती हैं और उसकी वजह से ये भोली भाली हिंदू लड़की को फंसाते हैं। और इनका उद्देश्य ये होता है उनके माध्यम से कि किसी भी तरह उनका धर्मांतरण करा लें। और जब इन्हें लगने लगता है ना अमीश जी कि ये धर्म परिवर्तन नहीं करेगी या ये लड़की किसी फायदे की नहीं है, तो उसी समय, उसी समय ये लड़की को छोड़ देते हैं और लड़कियां जो भोली भाली हैं वो बेचारी suicide कर लेती हैं।
जी, लेकिन मेरा काउंटर पॉइंट है, लेकिन मेरा काउंटर पॉइंट है क्योंकि देखिए हमें तथ्यों पे भी बात करनी पड़ेगी।
नहीं मेरा नहीं अमीश जी बिल्कुल दीजिएगा अब, पर, पर मैं एक मैसेज आपके व्यूअर्स को देना चाहती हूं।
जी नहीं, नहीं मेरा काउंटर पॉइंट ये है, नहीं, you have to hear me out. नहीं, एक सेकंड, निगत जी, निगत, Nighat Abbas, मेरा काउंटर पॉइंट ये है मैडम, मेरा काउंटर पॉइंट ये है कि आखिरकार, आखिरकार tunisha sharma के केस के अंदर लड़के ने लड़की को छोड़ दिया था, यानी tunisha sharma को उस लड़के ने छोड़ दिया था, पॉइंट नंबर वन।
जी जी बोलिए अमीश।
और उसके पंद्रह दिन बाद उनके एक लंच में मीटिंग होती है और उसके बाद ये घटनाक्रम होता है। तो क्या इसके अंदर जिहाद वाला रिस्क है, आपको लगता है, और क्यों लगता है?
क्यों नहीं है? मैंने वही कहा आपको, मैंने अमीश जी इसी बात को बोला कि जब इन लड़कों को लगने लगता है कि कोई फायदा नहीं होने वाला है तो ये छोड़ देते हैं ना, क्योंकि शादी ये कर नहीं सकते। यही तो पॉइंट है। जब इन्हें लग, लगने लगता है कि लड़की समझदार है, लड़की यहां आवाज उठा लेगी, तो ये छोड़ देते हैं और लड़की भोली भाली वो बुद्धू बन जाती है, जान देती है। अब सवाल ये उठता है, और मैं तो आपके मैसेज, आपके व्यूअर्स को खुले तौर पर मैसेज देना चाहती हूं कि अब हिंदू लड़कियों को, हिंदू परिवारों को आत्ममंथन करने की जरूरत है कि क्या हम जिससे दोरी है, मैं बहुत बुरा लग रहा है ये कहते हुए, पर क्या आज, आज हम जिससे दोस्ती कर रहे हैं, यारी कर रहे हैं, मोहब्बत कर रहे हैं, क्या आप हमें धर्म देखकर करना चाहिए?
ठीक है, माजिद हैदरी, माजिद हैदरी का मैं रुख करता हूं,
क्या आज वो दिन आ गया है इन दरिंदों की वजह से कि हमें नाम सुनकर, धर्म देखकर, बैकग्राउंड चेक कर कर दोस्ती करनी चाहिए और प्यार मोहब्बत में पड़ना चाहिए, क्योंकि माहौल खराब हो गया।
लेकिन फिर होगा कि हम वैमनस्य फैला रहे हैं सोसाइटी के अंदर, गलत मैसेज जा रहा है एक। लेकिन, लेकिन मैं सीधा रुख करता हूं माजिद हैदरी का। माजिद हैदरी, शीजान और तनिषा ने मेकअप रूम में खाना खाया, उसके बाद ये घटनाक्रम हो गया। पुलिस इसकी इन्वेस्टिगेशन कर रही है। एक मिनिस्टर हैं महाराष्ट्र के गिरीश महाजन, वो इसको love jihad का मामला बता रहे हैं। क्या आपको लगता है कि ये एक पैटर्न है या फिर आपको लगता है कि ये लव को, इश्क को बदनाम करने की एक कोशिश है?
देखिए अमीश भाई, सबसे पहले मेरी विनती होगी कि जो लोग प्रेम को धर्म के चश्मे से देखते हैं उनके लिए मेरे एक मंत्र है कि मोहब्बत के दुश्मन जरा होश में आ। ये मैं होश की बात इसलिए कर रहा हूं क्योंकि सबसे पहले मैं एनसीआरबी के आंकड़े बताऊं।
ये कोई मंत्र नहीं है, ये आपकी बात है।
देखिए 50 सेकंड तो दे दें।
जी जी देर
एनसीआरबी के आंकड़े बता दूं, एक लाख चौंसठ हजार तैंतीस लोगों ने 2021 में सुसाइड किया, जिसमें हर वर्ष बारह हजार के करीब हमारे किसान भाई होते हैं जो आत्महत्या करते हैं, लेकिन हम उनकी बात नहीं करते। अब आपने बात आज की कि हाँ इसमें क्या love jihad का एंगल है, तो आपको बता दूं 2013 में जिया खान का आत्महत्या उसने की और उसमें आत्महत्या का आरोप अबेटमेंट टू सुसाइड का केस जो है वो सूरज पंचोली के खिलाफ है। और आज भी इस जिया खान की मां राबिया खान जो है वो अदालत के दरवाजे खटखटा रही है कि मुझे बेटी के कत्ल में इंसाफ चाहिए, लेकिन आज भी उसको कहीं इंसाफ नहीं मिल रहा। लेकिन उसकी मां कहीं यह नहीं कह रही कि इसमें एक हिंदू व्यक्ति ने एक मुसलमान महिला का कत्ल किया, वो धर्म का नाम बीच में नहीं ला रही। इसलिए आप प्यार अगर फेल हो गया, ये फेल्ड लव स्टोरी है, तो आप इसको फेल्ड लव स्टोरी मानिए या वन साइडेड लव स्टोरी कहिए, जहां ये लड़की जो थी इसका प्रेम था इस मुसलमान व्यक्ति से, लेकिन इसे love jihad जैसा नाम नहीं दीजिए।
नहीं या फिर ये नहीं, देखिए अब वो है नहीं, देखिए नहीं नहीं एक सेकंड एक सेकंड, नहीं ये लड़की का एक तरफा प्रेम नहीं था।
प्रेम एक पवित्र बंधन होता है, आप इसमें धर्म नहीं लाइए बस।
देखिए आप देखिए अब मैं इस पे ऑब्जेक्शन हाई, मैं इस पे बहुत बड़ी ऑब्जेक्शन रेज करता हूं। आपने एकदम लड़की पे ब्लेम कर दिया कि एक तरफा प्यार था, ऐसा नहीं था बिल्कुल। दोनों का अफेयर चल रहा था, ब्रेकअप होता है और लड़का बोलता है कि मैं अब, अब तुम्हारे साथ नहीं रह सकता, मैं तुम्हारे साथ शादी नहीं कर सकता। जो भी उनके बीच में बात हुई, जो पब्लिक प्लेटफॉर्म पे उपलब्ध है उसकी बात हम कर सकते हैं, लेकिन ये वन साइडेड लव अफेयर नहीं था। ये बात पुलिस भी कह रही है, ये वन साइडेड लव अफेयर नहीं था, प्रॉपर अफेयर में थे और दोनों के फोन की जांच हो रही है।
तो उसकी मां क्यों, उसकी मां ने तो खुद कहा बयान में कि मैं गई थी मिलने के लिए शीजान खान से।
और आपने एक सेकंड नहीं लगाया कि वन साइडेड अफेयर था, एक मुसलमान लड़के से अगर हिंदू लड़की पे लड़की प्यार कर रही थी तो इसके अंदर उसकी क्या गलती, ये कहने की आवश्यकता नहीं थी आपको।
देखिए मैं तो हिंदू और मुसलमान कह ही नहीं रहा, मैं कह रहा हूं दो प्रेमियों की कहानी है, एक फेल लव स्टोरी, आप उसे वन साइडेड कहिए फेल्ड कहिए, है तो फेल्ड लव स्टोरी ना।
आपने बोला कि आप आपने खुद बोला कि तुनिषा शर्मा एक मुसलमान लड़के से प्यार करती थी, आप ही ने बोला इस चर्चा के अंदर।
नहीं, कोई अगर कोई अगर टुकड़े कर देता अमीश जी, नहीं, मुझे इस
मैंने
अभी
पर आपत्ति है।
प्राइमा फसाए पे कहा, मा, उसकी मां ने बोला कि मैं शीजान से
तीस सेकंड में आप पलट गए अपनी बात को।
श्रद्धा वालकर के 35 टुकड़े हो जाते और इन्हें प्रेम कहानी दिख रही है।
मिलने गई, नहीं उसकी मां ने कहा मैं शीजान से मिलने गई, इसमें मम्मी कहां से बीच में आ गई? नहीं, प्यार में दो प्रेमियों के बीच में प्यार के संबंध में मम्मी का हिस्सा कहां से आ गया, मम्मी का इंटरवेंशन?
क्यों नहीं आए? परिवार तो सबसे पहले, परिवार सबसे ज्यादा क्लोज होता है एक इंसान के। अगर परिवार ने कहा है, उसकी माताजी ने कहा है कि उस लड़के के अफेयर चल रहे थे मल्टीपल, तो आज सवाल मैं आपसे करती हूं, कौन सी मोहब्बत थी? ऐसी मोहब्बत को आप एंडोर्स करते हो जिसमें 35 टुकड़े कर दिए जाते हैं, या ऐसी मोहब्बत को एंडोर्स करते हो जहां पे 3600 लड़कियां घुमाई जाती हैं?
अरे राबिया खान भी एक मां है, जिया खान की मां भी एक मां है, उस मां की भी बेचारी की बात कीजिए ना, जिया खान की मां की भी
ए, ए, एक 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 करके, एक एक करके
बिल्कुल है,
बात
मैं
तभी वो,
कीजिए।
ऑडियो डाउन करूंगा।
तभी तभी आज जिसका आप, जिसका आप वाक्य यहां पर बता रहे हैं ना, जिसका उदाहरण दे रहे हैं, सूरज पंचोली का क्या हशर शायद आपको
मैं मैं ऐसे चर्चा नहीं चाहता, मैं ऐसे चर्चा नहीं चाहता इतने संवेदनशील मुद्दे पर। एक एक करके निगहत अब्बास आप अपनी टर्न पे बोलिए, मेरा निवेदन है आपसे। फिर आप ओके, आप माजिद हैदरी अपनी बात को कंप्लीट कर लीजिए। निगहत अब्बास अपनी टर्न पे बोलिए, मेरे कार्यक्रम में बार बीच में नहीं बोला जाता, मेरा निवेदन है, मैं बहुत हम्बली रिक्वेस्ट कर रहा हूं आप सबको, आप अपनी बात को माजिद हैदरी कंप्लीट करिए 25 सेकंड के अंदर। 25 सेकंड आपके बचे, फिर मैं शाइना एनसी जी को लेता
देखिए अमीश भाई, मैं दर्द भरी कहानी अमीश भाई, मैं ये दर्द भरी कहानी कहना चाहता हूं कि इस, इस देश में मुसलमान मर्दों का ये हाल है कि अब उन्हें विश्व सुंदरी भी डंप करके चली जाती है और एक फ्यूजिटिव हिंदू से अफेयर करना पसंद करती है, लेकिन अपने मुसलमान प्रेमी को छोड़ देती है। ये आप लोगों की इस love jihad की कहानी का नतीजा है। एक विश्व सुंदरी का मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन बॉम्बे में ही उसने अपने मुसलमान प्रेमी को छोड़ दिया, डंप किया और हिंदू फ्यूजिटिव के पास चली गई। यह कहानी आप लोगों की देन है। हमें आज रिश्ता नहीं मिलता मुसलमान मर्द को इस love jihad के धब्बे की वजह से, जो आपकी वजह से है।
ये क्या लॉजिक आप दे रहे हैं, क्या बोल रहे हैं आप?
और मैं कुछ नहीं कहना चाहता। अपने आप को सुधारिए, देश को सुधारिए।